हमें मुश्किल समय में अपना आत्मविश्वास नहीं खोना चाहिए और हार्ड वर्क की जगह पर स्मार्ट वर्क करना चाहिए। इस कहानी में हम देखेंगे कि एक कुत्ते ने दी शेर को कैसे मात दी। एक दिन एक कुत्ता किसी जंगल में भटक गया था। उसने अपनी ओर शेर को आते हुए देखा। शेर को देखते ही कुत्ते की साँसें रुक सी जाती है। कुत्ते को लगता है कि आज तो मैं काम से गया। तभी उसके दिमाग में एक विचार आता है। कुत्ता अपने पास कुछ सूखी हड्डियाँ पड़ी हुई देखता है। कुत्ता शेर को अपने पास आते हुए देखकर उस सूखी हड्डियों में से एक हड्डी पकड़ लेता है और उसे चूसने लगता है। कुत्ता सूखी हड्डी चूसते चूसते बोलता है कि वाह, शेर को खाने का मजा ही कुछ और है। मुझे अगर एक और शेर मिल जाए तो मेरी तो दावत पूरी हो जाएगी। शेर कुत्ते की बात सुनकर सोचने लगा कि अरे ये कुत्ता तो शेर का भी शिकार करता है। यहाँ से भागने में ही मेरी भलाई है। वो वहाँ से जैसे तैसे करके तुरंत भागने लगता है। पेड़ पर बैठा हुआ बंदर ये सब देख रहा था। बंदर सोचता है कि ये तो अच्छा मौका है, मैं शेर को जाकर सब कुछ सच सच बता देता हूँ। ऐसे मेरी शेर के साथ दोस्ती भी हो जाएगी और जंगल में रहना भी आसान हो जाएगा, क्योंकि अगर मेरी दोस्ती शेर से हो जाएगी तो जिंदगी भर जान का खतरा भी चला जाएगा। बंदर इतना सोचकर जल्दी से शेर के पीछे उसे सारा सच बताने भागता है। कुत्ता बंदर को जाते हुए देखता है। उसे समझ में आ गया कि कुछ तो लोचा है। उधर बंदर सारी कहानी शेर को बता देता है कि कुत्ते ने तुम्हें बेवकूफ बनाया। शेर जोरों से दहाड़ने लगता है। वो बंदर से कहता है कि चल मेरे साथ, मैं कभी उस कुत्ते की लीला खत्म करता हूँ। शेर बंदर को अपनी पीठ पर बिठाकर कुत्ते की तरफ आने लगता है। कुत्ता शेर और बंदर को अपने ओर आते हुए देखकर फिर से दिमाग लगाता है। फिर से कुत्ता हिम्मत करके शेर के सामने बैठकर जोरों से बोलने लगता है कि अरे इस बंदर को भेजे एक घंटा हो गया फिर भी वो वापस नहीं आया, साला एक मामूली शेर को भी नहीं फंसा सकता। कुत्ते की ये बात सुनकर शेर वही के वही बंदर को पटक देता है और वापस पीछे भागने लगता है। इस कहानी से हम सीखते हैं कि हमें मुश्किल समय में अपना आत्मविश्वास नहीं खोना चाहिए और हार्ड वर्क की जगह पर स्मार्ट वर्क करना चाहिए, क्योंकि मुश्किल समय में हार्ड वर्क से ज़्यादा स्मार्ट वर्क ही हमारे काम आता है। जिंदगी में बंदर जैसे कई सारे लोग आपकी ऊर्जा, समय और ध्यान भटकाने के लिए तैयार रहते हैं। आपको उन्हें पहचानना होगा और इस कुत्ते की तरह उससे सावधान रहना होगा। प्लीज़ आप मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करें।